सज्जनता, सरलता और विद्वता की प्रतिमूर्ति माननीय नमस्कार आदरणीय। हर सफलता के पीछे जो विफलता है, यानी कि हर विफलता अपने साथ एक समतुल्य लाभ के बीज को लाती है। और वो लाभ होता कैसे है? दृढ़ता से होता है। और दृढ़ता का आधार क्या है? दृढ़ता का आधार है इच्छा की शक्ति। इच्छा शक्ति और इच्छा जब ठीक से मिलते हैं, जब ये जोड़ी प्रबल होती है और जो भी इस जोड़ी को प्रबल बना लेता है, वो लोग बहुत बड़ी संपत्ति जमा करते हैं, अपने जीवन में हर एक सफलता को पाते हैं। आमतौर पर बहुत ही धैर्यवान और कभी-कभी निष्ठुर के रूप में भी जाने जाते हैं ऐसे लोग। उनको गलत समझा जाता है, उनके पास जो होता है उसको लोग मजाक उड़ाते हैं, लेकिन वो होता क्यों है? उनकी इच्छा शक्ति के कारण, जिसे वो दृढ़ता के साथ मिश्रित करते हैं और अपने उद्देश्यों की प्राप्ति सुनिश्चित करने के लिए अपनी इच्छाओं के पीछे स्थापित कर देते हैं। जिसने भी इस हठ धर्म को अपनाया, जिसने भी इस हठ को अपनाया, दृढ़ता को अपनाया, अपनी इच्छा की शक्ति का आधार दृढ़ता को रखा, वो जीवन में कभी असफल नहीं हुआ। अधिकांश लोग अपने लक्ष्य और उद्देश्यों को पानी में फेंकने के लिए तैयार हो जाते हैं। विरोध या विपत्ति के पहले संपत्ति, पहले संकेत पर ही आत्मसमर्पण करने के लिए तैयार हो जाते हैं। थोड़ा सा विरोध हुआ नहीं कि अपना आत्मसमर्पण कर दिया। जो लोग ऐसा करते हैं वो कभी भी सफलता जो चाहते हैं वहां तक नहीं पहुंच पाते। सभी उपलब्धियों का प्रारंभिक बिंदु सिर्फ और सिर्फ इच्छा है। इसे लगातार अपने दिमाग में रखिए और कमज़ोर इच्छाएं कमज़ोर परिणाम लाती हैं, मजबूत इच्छाएं मजबूत परिणाम लाती हैं। जैसे आग की एक छोटी सी चिंगारी गर्मी की एक छोटी सी राशि को पैदा करती है। यदि आप खुद में दृढ़ता की कमी पाते हैं तो आपकी इच्छाओं के तहत ये मजबूत आग के निर्माण से इस कमजोरी का उपयोग किया जा सकता है। संपत्ति उन मनुष्यों की तरफ जिनका मन उन्हें आकर्षित करने के लिए तैयार होता है, उसी प्रकार आकर्षित होती है जिस प्रकार पानी निश्चित रूप से सागर की तरफ आकर्षित होता है।